शेरू, प्लीज कुछ खा ले, सुबा साड़े ग्यारा पे जैसे तुने कुछ नहीं खाया शेरू, शेरू, प्लीज कुछ खा ले मैंने आपसे इतनी बार काया, एक बार फैसला आजाए मैं फिर खालूँगा, शेरू, फैसला आ चुका है हमारा प्राइम मिनिस्टर ना एहल हो चुका है शेरू, तो इस बात क्यों तसलीम नहीं कर रहा कैसी बाते कर रहे हैं, रिमोट उठाएं, जियो लगाएं, फैसला बसाने ही वाले जियो तो खुद यतीम हो चुका है शेरू, अब वो तुझे क्या दिखाएंगा फिर वही बात, अभी देखना, सुल्खरू होते ही मेरा प्राइम मिनिस्टर प्रेस कॉंसेंस करेगा और तमाम साज़शों को बेनकाब करेगा, और फिर तलाल चौधरी और दानियाल अजीज़ को बजारते भी तो देनी है उन्हें तो अब बजारते जिल्लत और उस्वाई ही मिल सकती है शेरू और कुछ नहीं मिल सकता लगता है आपको सकता हो गया, इतनी तरजर्बा कार टीम के होते हुए, कोई कैसे नहीं नाहिल कर सकता है खौजा असिफ, साद रफीक, आबिद शेर अली, ये सब लोहे के जने हैं, इन्हें कोई नहीं चबा सकता शेरू अदलिया नहीं चबा भी लिया और धूक भी दिया, खौजा असिफ का तो अपना अकामा निकलाया है साद रफीक भी अपनी ट्रेन की पटड़ी से उतर चुका है, फैमली के वीजे लगवा रहा है, और अब वो रॉकेट पे जाएगा और आब अब शेर अली, वो तो इतना इंपोर्टन भी नहीं कि उस पे केस किया जाए उसको तो राना सना उल्लाई काफी है चेरू, तु महीं बात माले पप्पू, पांचाों पेपरों में फैलो गया शेरू, तु विद्वा हो गया शेरू, तु विद्वा हो गया जब छुपा ने सकते, तो चौरी करते क्यों उतर है भैयाम बरबाद हो गए हम ब्रुट गए हमारे सर ये अजड़ गए तो फिकर ना कर मेरी जा, तो फिकर ना कर, कुछ भी होगा, मेरे पास एकाल है, हम पार्टी बना लेते हैं क्या सिर्दारी इसके बाद तुमारी बारी है झाल है